Dear students, हम डिस्कस कर रहे हैं कुछ इम्पॉर्टेंट निमाटोड के पैरासाइट्स को। आज हम जिस पैरासाइट्स को डिस्कस करेंगे वो है ट्राइकिनेला स्पाइरेलिस और कॉमन नाम है इसका porkworm. Trichinella spiralis porkworm जो है ये स्मॉल ह्यूमन बींग्स की स्मॉल इंटेस्टाइन के म्यूकस में रहेगा और इसके अलावा दूसरे ऑमनीवरस ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनके अंदर भी ये एज अ पैरासाइट रह सकता है। इंटेस्टाइन के अंदर जो अडल्ट फीमेल है, she will produce eggs, eggs will develop into larvae, larvae जो है वो इंटेस्टाइन में एंटर होंगे, फिर सर्कुलेटरी सिस्टम में एंटर होंगे और उसके बाद जो है they are carried to the skeletal system in the same host. और जो यंग लार्वे हैं नॉर्मली ये अपने गिर्द एक सिस्ट बना लेंगे और इस सूरत में इन लार्वों को हम कहेंगे encysted larvae. Encysted larvae skeletal muscles के अंदर रहेंगे and can remain inside the muscles for many years. अब जब ये मसल्स के अंदर रहेंगे लार्वल फॉर्म में तो they can be ineffective और, और उसमें जो डिजीज़ है निमाटोड्स की इसको हम कहेंगे ट्राइकिनोसिस। अनदर होस्ट जो है अब उनको जब इंजेस्ट कर लेंगे तो वो उनके लाइफ साइकिल में फिर एंटर हो जाएंगे। ह्यूमंस नॉर्मली ह्यूमन बींग्स जो हैं वो कब इन्फेक्टिव होंगे इसके पैरासाइट से? ह्यूमन बींग्स उस वक्त इन्फेक्टिव होते हैं when they normally जो कुक्ड हाफ कुक्ड पोक जो है या इम्प्रॉपरली कुक्ड पोक जो है उस प्रोडक्ट्स को यूज़ करेंगे तो ये उनकी बॉडी में तब एंटर होंगे। जब ये बॉडी में एंटर हो जाएंगे तो लार्वे जो है वो स्टमक में चले जाएंगे। स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में इनमें मोल्टिंग का प्रोसेस होगा और यहाँ पर मोल्टिंग का प्रोसेस जो है that will be completed four times. Moulting के बाद जो है they will develop into adults. This is the diagram that normally shows the life cycle of porkworm, जिसका जूलॉजिकल नेम है ट्राइकिनेला स्पाइरेलिस। अब ट्राइकिनेला स्पाइरेलिस जो है इसके लाइफ साइकिल को आप देखें, मीट, पोक, यहाँ पे इसके eggs, eggs will develop into small intestine. अब मैन में एंटर हो गए हैं, कुछ मेल बन गए हैं, कुछ फीमेल बन गए हैं। फीमेल जो है she will produce a large number of eggs. Eggs जो हैं वो इसकी बॉडी में।
जब इंसिस्ट बना लेंगे तो इनएक्टिव फॉर्म पे they can remain for many years, but when they become active वहाँ से इंटेस्टाइन में एंटर होंगे। इंटेस्टाइन में एंटर होने के बाद they will develop into larvae, larvae will develop into adults, और अडल्ट जो है they will lay eggs and this life cycle of Trichinella spiralis then continues.